नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में क्लास 12th के Physical Education वाले स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ उनका चैप्टर नंबर 10 खेलों_में_प्रशिक्षण। तो दोस्तों, इस चैप्टर में हम देखेंगे आपके कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स को, इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को उनके आंसर्स के साथ, और इसके अलावा कुछ अभ्यास प्रश्न को, जो कि आपका है पूरा का पूरा आपके सेकेंड टर्म बोर्ड एग्जाम के बेसिस पर। तो दोस्तों, इस चैप्टर के जो मुख्य बिंदु होने वाले हैं वो है शक्ति, सहन क्षमता, गति, लचक, तालमेल, सर्किट ट्रेनिंग। शुरू करते हैं दोस्तों 10.1 शक्ति से। तो यह वह योग्यता है जो किसी प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने में मदद करती है। ये दो प्रकार की होती है बच्चों, पहला गतिशील शिक्षा और दूसरा स्थिर शक्ति। गतिशील शक्ति और स्थिर शक्ति। तो गतिशील शक्ति आपकी हो जाती है आधकदम शक्ति, विस्फोटक शक्ति और शक्ति सहनशीलता। शक्ति को बढ़ाने के लिए प्रशिक्षण की विधियां, तो तीन विधियां हैं यहाँ पर, आइसोमेट्रिक प्रशिक्षण विधि, आइसोटोनिक प्रशिक्षण विधि और आइसोकाइनेटिक प्रशिक्षण विधि। इस पर आपके कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन है यहाँ पर, जैसे बहु प्रशिक्षण विधि जिसमें मांसपेशी की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं आता क्या कहलाती है? तो इसका आंसर होगा आइसोमेट्रिक प्रशिक्षण विधि। सेकंड है वह योग्यता जो किसी अवरोध के विरुद्ध तेजी के साथ कार्य करने में मदद करती है, वो है ऑप्शन बी विस्फोटक शक्ति। सबसे पहला लघु उत्तरीय प्रश्न है यहाँ पर आपका, शक्ति क्या है और इसके प्रकारों को बताइए। तो शक्ति पे बात करते हुए सबसे पहले हम देखेंगे अधिकतम शक्ति को। तो अधिकतम अवरोध के विरुद्ध कार्य करने की जो योग्यता है वो अधिकतम शक्ति कहलाती है। विस्फोटक शक्ति, अवरोध के विरुद्ध तेजी से कार्य करने की योग्यता विस्फोटक शक्ति कहलाती है। शक्ति सहनशीलता योग्यता, तो अवरोध के विरुद्ध थकावट की स्थिति में कार्य करने की क्षमता शक्ति सहनशीलता कहलाती है। अब बात कर लेते हैं आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। इसमें आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, शक्ति को विकसित करने की विधियों का विस्तृत उल्लेख कीजिए अथवा आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक व आइसोकाइनेटिक व्यायाम में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर है दोस्तों, शक्ति को विकसित करने की विधियां निम्नलिखित हैं। तो पहला है आइसोमेट्रिक व्यायाम। आइसोमेट्रिक शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, आइसो समान, मैट्रिक लंबाई। आइसो का अर्थ हो गया समान और मैट्रिक का मतलब हो गया लंबाई। अर्थात जब हम इन व्यायामों को करते हैं तो मांसपेशियों की लंबाइयों में, लंबाई में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। इन व्यायामों में किसी भी प्रकार का कार्य होता हुआ दिखाई नहीं पड़ता, जैसे पक्की दीवार को धकेलने की कोशिश करना। व्यायामों को कहीं पर भी किया जा सकता है एवं इनमें कम उपकरण व समय की आवश्यकता होती है। चोट के दौरान शक्ति को बनाए रखने में भी ये व्यायाम सहायक होते हैं। उदाहरण में जैसे तीरंदाजी, भार उठाना, जिम्नास्टिक आदि। आपको यहाँ पर कुछ पिक्चर्स में दिख भी रहे होंगे। सेकंड है दोस्तों आइसोटोनिक व्यायाम। ये क्या होते हैं? तो आइसो का मतलब तो आपको पता ही है समान, और टॉनिक का मतलब तनाव। इन प्रकार के व्यायामों में गतिविधियां स्पष्ट रूप से होती हुई दिखाई देती हैं। मांसपेशियों की लंबाई बढ़ती है और घटती हुई दिखाई देती है, जिसे एसेंट्रिक संकुचन और संकुचन कहते हैं। एसेंट्रिक संकुचन और संकुचन कहते हैं। जैसे किसी बाल को बॉल को फेंकना, दौड़ना, भागना इत्यादि। इस प्रकार के संकुचन ज़्यादातर खेलकूद में देखे जाते हैं। इस प्रकार के व्यायाम को उपकरण के साथ बिना उपकरण के भी किया जा सकता है, मतलब किसी की सहायता से और उसके बिना भी किया जा सकता है। इन व्यायामों से लचक तथा मांसपेशियों की लंबाई में वृद्धि होती है तथा खेलों में अनुकूलन के लिए भी ये सहायक होते हैं। तीसरा है आइसोकाइनेटिक व्यायाम। आइसो आपको फिर से पता है, आइसो का मतलब समान और काइनेटिक का मतलब होता है गति। इन व्यायामों को सन 1968 में जे जे पेरिन ने बनाया था। इन व्यायामों को विशिष्ट निर्मित मशीनों के द्वारा किया जाता है। इन व्यायामों के द्वारा मांसपेशियों की जो शक्ति है उसको विकसित किया जाता है। ज़्यादातर खेलकूद में इन व्यायामों का प्रयोग नहीं किया जाता, परंतु जल क्रीड़ा, स्केटिंग, रस्सी पर चढ़ना, नाव चलाना आदि में ये व्यायाम हमें देखने के लिए मिलते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पिक्चर्स में दिख भी रहा है। दोस्तों अभी इसी टॉपिक पर आपके कुछ अभ्यास प्रश्न हैं, जैसा कि शक्ति क्या है, इसके दो प्रकार बताइए, विस्फोटक शक्ति और अधिकतम शक्ति में अंतर बताइए। तीसरा, शक्ति क्या है, शक्ति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधियों के नाम लिखिए। ये आपके अभ्यास प्रश्न हैं तीन नंबर में। अब पाँच नंबर वाले अभ्यास प्रश्न है, जैसे कि शक्ति क्या है, शक्ति को बढ़ाने के लिए आइसोमेट्रिक विधि का वर्णन कीजिए। दूसरा, शक्ति को बढ़ाने की आधुनिक विधियों का वर्णन कीजिए। तीसरा, शक्ति को बढ़ाने की आइसोमेट्रिक, आइसोटॉपिक तथा आइसोकाइनेटिक विधि का वर्णन कीजिए। आ जाते हैं टेन पॉइंट टू, जो है सहनशीलता। तो यह वह योग्यता है जो किसी कार्य को लंबे समय तक निरंतर करने में अथवा थकावट की स्थिति में कार्य करने में मदद करती है।
इसके प्रकार हैं क्रिया की प्रकृति के अनुरूप और क्रिया के समय के अनुसार। तो क्रिया की प्रकृति के अनुरूप अगर हम जाते हैं सहनशीलता के प्रकारों में तो इसके भी तीन उप प्रकार हैं। पहला मूलभूत सहनशीलता, दूसरा सामान्य सहनशीलता और तीसरा विस्तृत सहनशीलता। और क्रिया के समय के अनुसार अगर हम सहनशीलता को देखते हैं तो ये भी तीन प्रकार, चार प्रकार की है। पहली गति सहनशीलता, छोटी सहनशीलता, मध्यम अवधि के लिए सहनशीलता और लंबी अवधि के लिए सहनशीलता। अब सहनशीलता को बढ़ाने की कौन-कौन सी विधियां हैं? तो निरंतर प्रशिक्षण विधि, अंतराल प्रशिक्षण विधि और फॉर्टलेक प्रशिक्षण विधि। जो इसमें से कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन एक दो दिए गए हैं तो उसमें सबसे पहला है, निम्न में से कौन सी विधि सहनशीलता बढ़ाने के लिए इस्तेमाल नहीं की जाती? तो वो है option B post isometric stretch प्रशिक्षण विधि। दूसरा है स्पीड प्ले का दूसरा नाम क्या है? तो वो है फॉर्टलेक प्रशिक्षण विधि को स्पीड प्ले भी कहा जाता है। लघु उत्तरीय प्रश्न तीन मार्क्स वाले, उसके अंदर पहला प्रश्न है फॉर्टलेक प्रशिक्षण विधि क्या होती है? तो यह सहन क्षमता को बढ़ाने की विधि है। स्वीडन के घोस्ट होल्मर ने 1930 में इसे स्पीड प्ले के नाम से भी जाना जाता है। इस विधि में धावक अपने अनुसार अपनी गति को आसपास के वातावरण के अनुकूल प्रवर्तित कर सकता है। इस विधि के द्वारा सहन क्षमता का विकास होता है। खिलाड़ी अपनी गति वातावरण के अनुसार परिवर्तित करता है। अतः यह विधि स्वतः अनुशासित कहलाती है। इसमें हृदय गति 140 से 180 प्रति मिनट के बीच रहती है। फॉर्टलेक प्रशिक्षण में दौड़ गति कम ज़्यादा होती रहती है। सेकंड क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सहन क्षमता के प्रकारों का उल्लेख कीजिए। तो इस क्वेश्चन को ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है कि खेलों में उच्च प्रदर्शन करने के लिए सहन क्षमता एक आवश्यक घटक है, इसका उल्लेख करें। इसका आंसर होगा क्रिया की प्रकृति के आधार पर सहन क्षमता। तो ये है आधारभूत सहन क्षमता और ये क्या है? व्यक्ति की वह योग्यता जिसमें बहुत सारी शारीरिक मांसपेशियों के द्वारा धीमी गति से लंबे समय तक हलचल कर सकता है, जैसे दौड़ना, चलना या फिर तैरना। सेकंड, सामान्य सहन क्षमता। तो वह योग्यता है जिसमें व्यक्ति की थकान की स्थिति में भी हलचल करता रहता है, जैसे कि एरोबिक तथा एनएरोबिक गतिविधियां।
तीसरा है विशिष्ट सहन क्षमता। तो वह योग्यता विशिष्ट खेलों में अलग अलग रूप में उपयोग किया जाता है, जैसे कि मुक्केबाजी, कुश्ती। इसमें अलग प्रकार के विशिष्ट दमखम रखने की आवश्यकता होती है। अब तीन आएंगे क्रिया के समय के आधार पर सहनशीलता। तो सबसे पहली है गति सहन क्षमता। तो यह वह योग्यता है जिसमें व्यक्ति थकान के बावजूद किसी भी गति को 45 सेकंड तक तेजी से कर सकता है, जैसे कि 100 मीटर। सेकंड है लघु अवधि सहन क्षमता। यह योग्यता 45 सेकंड से 2 मिनट तक चलने वाली गतिविधियां इसके अंदर आ जाती हैं, जैसे कि 800 मीटर की दौड़। तीसरा है मध्यम अवधि की सहन क्षमता। तो इस योग्यता में 2 मिनट से लेकर 11 मिनट तक चलने वाली गतिविधियां आ जाती हैं, जैसे कि 1500 मीटर की दौड़। चौथा है आपका दीर्घ अवधि सहन क्षमता। तो इस योग्यता में 11 मिनट से अधिक चलने वाली गतिविधियां आ जाती हैं, जैसे कि 5000 मीटर की क्रॉस कंट्री या मैराथन दौड़। दोस्तों, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आपसे पूछा गया प्रश्न है, निरंतर विधि तथा इंटरवल अंतराल विधि में अंतर स्पष्ट कीजिए और इसका लाभ भी बताइए। तो सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पर निरंतर प्रशिक्षण विधि की। इस तरह के व्यायामों को लंबे समय तक बिना रुके किया जाता है, इसलिए इनमें कार्य करने की प्रबलता कम होती है। खिलाड़ी की हृदय गति व्यायामों के दौरान 140-160 प्रति मिनट होनी चाहिए। व्यायाम करने की अवधि 30 मिनट से अधिक होती है। इसमें दौड़ना, पैदल चलना, साइकिल चलाना और क्रॉस एंट्री दौड़ शामिल होती है। इसके क्या लाभ हैं? तो निरंतर कार्य करने की वजह से थकावट होने के बावजूद कार्य करने की इच्छा तथा शक्ति में बढ़ोतरी होती है। सेकंड, इस विधि के अनुसार प्रशिक्षण लेने से मांसपेशियों में लाल रक्तकण, जिसको आरबीसी बोला जाता है, उसकी मात्रा में वृद्धि होती है। तीसरा, इससे हृदय तथा फेफड़ों की कार्यकुशलता सकारात्मक रूप से बढ़ जाती है। चौथा, इस व्यायाम से मांसपेशियों तथा लीवर में ग्लाइकोजन की भंडारित क्षमता बढ़ जाती है। पांचवा, इससे खिलाड़ियों में आत्म अनुशासन व आत्मविश्वास बढ़ने लगता है तथा साथ ही उसकी इच्छा शक्ति भी सुदृढ़ हो जाती है। बात कर लेते हैं इंटरवल अंतराल प्रशिक्षण विधि की। तो यह विधि धावकों की, धावक यानी कि दौड़ने वाले की धावकों की सहन क्षमता विकसित करने के लिए बहुत प्रभावशाली होती है। बार बार दौड़ के बीच धावकों को अंतराल दिया जाता है जिसमें कि वह पूरी तरह से पुनः लाभ प्राप्त नहीं करते। इससे हृदय गति लगभग 180 तक पहुंच जाती है तथा जब यह 120 तक वापस आ जाए तो वह दोबारा उस कार्य को करता है। धावकों की हृदय गति को जांचने के बाद ही प्रशिक्षण भार दिया जाना चाहिए। इसमें मध्यम दूरी की दौड़, फुटबॉल तथा हॉकी इत्यादि भी शामिल होते हैं। दोस्तों, अभी इसके क्या लाभ हैं? तो इस विधि के अनुरूप व्यायाम करने से खिलाड़ी कम समय में अधिक कार्य करने के योग्य बन जाता है। सेकंड, यह विधि श्वसन तंत्र तथा रक्त संचार के लिए लाभदायक होती है। तीसरा, प्रशिक्षण खिलाड़ी की प्रगति को आसानी से देख सकता है। इस विधि से खिलाड़ी थोड़े समय में अपनी सहन क्षमता को बढ़ा सकता है। चौथा, खिलाड़ी को अपने प्रशिक्षण के प्रभाव की सही जानकारी मिल जाती है। और पांचवा, यदि खिलाड़ी व्यायाम में कोई गलती करता है तो पुनः शक्ति प्राप्ति समय में प्रशिक्षण खिलाड़ी को उचित सुझाव दे सकता है, जिससे खिलाड़ी की हिम्मत को बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पर आप इस पिक्चर को देख सकते हैं। सेकंड, इसके बाद है दोस्तों आपके कुछ अभ्यास प्रश्न जो कि लघु उत्तरीय हैं, जिसमें पहला है सहनशीलता क्या है, जैसा कि आप ऊपर पढ़ चुके हैं, और इसके प्रकार भी आपको बताने हैं। अब दूसरा है सहनशीलता के प्रकारों के समय अवधि के आधार पर उदाहरण देकर बताइए। तो जो समय अवधि के चारों प्रकार हैं वो यहाँ पर आपको एग्जाम्पल के साथ डिस्क्राइब करने हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है सहनशीलता को बढ़ाने की विधि को बताइए और उनमें से किसी एक का वर्णन कीजिए। चौथा है फॉर्टलैक प्रशिक्षण विधि को इसके मानकों के साथ समझाइए। दोस्तों इसी के साथ अभ्यास प्रश्न पांच अंक वाले प्रश्न में पहला प्रश्न है सहनशीलता क्या है, सहनशीलता को बढ़ाने वाली विधियों को सूचीबद्ध कीजिए तथा किसी एक का वर्णन कीजिए। सेकंड है थकावट की स्थिति में क्रिया को निरंतर करने वाली योग्यता को बढ़ाने वाले किन्हीं दो प्रशिक्षण विधियों का वर्णन कीजिए। तीसरा टॉपिक है दोस्तों यहाँ पर हमारा गति। तो यह वह योग्यता है जो किसी क्रिया को जल्द से जल्द करने में मदद करती है। गति के प्रकार देख लीजिए आप। गति के पांच प्रकार हैं। पहला प्रतिक्रिया गति योग्यता, दूसरा त्वरण गति योग्यता, तीसरा लोकोमीटर गति योग्यता, तीसरा क्रिया गति योग्यता और चौथा सॉरी पांचवा गति सहनशीलता योग्यता। गति को बढ़ाने के दो प्रकार बताए गए हैं, त्वरण दौड़ प्रशिक्षण विधि और दूसरा फेस दौड़ प्रशिक्षण विधि। इस पर आपके कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन में से फर्स्ट है, निम्न में से कौन सा गति का प्रकार नहीं है? तो कौन सा नहीं है? चौथे पर आ जाते हैं, स्पीड प्ले नहीं है। वह योग्यता जो अधिकतम गति का स्थिति को लंबे समय तक बनाए रखने में मदद करती है कहलाती है। सेकंड, लोकोमीटर गति योग्यता।
अब आ जाते हैं आपके लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि आपसे तीन नंबर में पूछे जाएंगे। उसके अंदर पहला प्रश्न है, गति के प्रकारों को समझाइए। तो पहला प्रकार है प्रतिक्रिया गति योग्यता। ये है किसी संकेत के विरुद्ध जल्द जल्द कार्य करने की योग्यता प्रतिक्रिया गति योग्यता कहलाती है। सेकंड, त्वरण गति योग्यता, तो अपने अधिकतम गति की स्थिति जल्द से जल्द प्राप्त करने की योग्यता त्वरण गति योग्यता कहलाती है। तीसरा, लोकोमोटर गति योग्यता, तो अधिकतम गति की स्थिति को लंबे समय तक बनाए रखने की योग्यता लोकोमीटर गति योग्यता कहलाती है। चौथा, क्रिया गति योग्यता, तो किसी एक क्रिया को जल्द से जल्द करने की योग्यता क्रिया गति योग्यता कहलाती है। गति सहनशीलता क्या है? तो थकावट की स्थिति में किसी क्रिया को जल्द से जल्द करने की योग्यता गति सहनशीलता कहलाती है। बात कर लेते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की, तो इसमें प्रश्न नंबर वन है, त्वरण दौड़ो, एक्सलेरेशन रन एवं फेस रेस के विषय में आपको यहाँ पे बताना है। और इसी क्वेश्चन को हम यहाँ पर दूसरे शब्दों में पूछ सकते हैं कि गति को विकसित करने की दो विधियां बताइए। तो दो विधियां कौन-कौन सी हैं? पहली तो निर्धारित दौड़। निर्धारित दौड़ क्या है? तो किसी दूरी को एक ही चाल से दौड़ना, सामान्यतः निर्धारित दौड़ में 800 मीटर या उससे अधिक दौड़ शामिल होती हैं। एक धावक 300 से 320 मीटर पूरी गति से दौड़ सकता है, लेकिन लंबी दौड़ में अपनी गति को कम करके वह ऊर्जा को बचाता है। उदाहरण, यदि एक 800 मीटर की दौड़ लगाने वाला एथलीट है और उसका समय एक मिनट बयालीस सेकंड है, तो उसकी पहली 400 मीटर दौड़ लगभग 50 सेकंड में तथा दूसरी 400 मीटर दौड़ लगभग बावन सेकंड में लगनी चाहिए। इस तरह के अभ्यास को पेस दौड़ का अभ्यास कहते हैं। सेकंड है आपका त्वरण दौड़। त्वरण दौड़ के द्वारा गति को विकसित किया जाता है, जिससे कि अप्रत्यक्ष रूप से विस्फोटक शक्ति तकनीक, लचक और क्रियाशील गति को विकसित किया जाता है। यह धावक की वह योग्यता है जिसमें वह स्थिर अवस्था से तीव्र अवस्था को प्राप्त करता है। सीधे तौर पर त्वरण गति को विकसित करने के लिए एक धावक को 25 से 30 मीटर 6 से 12 बार तीव्र गति से दौड़ना चाहिए। एक धावक को 5 से 6 सेकंड के अंदर अधिकतम गति प्राप्त कर लेनी चाहिए। दो दौड़ों के बीच में पर्याप्त अंतराल होना चाहिए।
बात कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न की। तो तीन नंबर में पूछे जाने वाले प्रश्न हो सकते हैं, सभी गति योग्यताओं का एक एक उदाहरण दो। सेकंड, गति क्या है, किसी एक गति योग्यता के प्रकार को उदाहरण के साथ समझाइए। तीसरा, पेस गति प्रशिक्षण विधि को समझाइए। चौथा, त्वरण गति प्रशिक्षण विधि को बताइए। पांच अंक में अभ्यास प्रश्न हो सकते हैं, गति क्या है और गति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधियों की चर्चा कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड, गति के प्रकारों को बताइए तथा गति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधियों में से किसी एक का वर्णन कीजिए। देखो दोस्तों, किसी क्वेश्चन को लिख करके उससे हमें मार्क्स कैसे लेने हैं वो भी हमें आना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन है गति के प्रकारों को बताइए। तो दोस्तों गति के दो प्रकार होते हैं, अगर आप दोनों प्रकारों को बताते हैं तो आपको दो मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। और गति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधियों में से किसी एक का वर्णन यहाँ पे अगर आप करोगे तो उसके आपको तीन मार्क्स मिलेंगे। इस तरह से आप अपने क्वेश्चन के पूरे पाँच मार्क्स अचीव कर लेंगे। बात कर लेते हैं आपके 10.4 यानी कि लचक के प्रकार की, जिसको हम फ्लेक्सिबिलिटी भी कहते हैं। तो लचक क्या होता है? किसी व्यक्ति के शरीर के जोड़ों की गतियों के विस्तार को लचक बोलते हैं और ये दो प्रकार की होती है, एक अक्रिय लचक और एक सक्रिय लचक। अक्रिय लचक क्या है? बाहरी सहायता से शरीर के जोड़ों को गति करने की योग्यता अक्रिय लचक कहलाती है और बिना किसी बाहरी सहायता के शरीर के स्थिर जोड़ों को गति करने की योग्यता गतिशील लचक कहलाती है। और लचक बढ़ाने वाली प्रशिक्षण विधियां कौन-कौन सी हैं? तो पहला है बॉलिस्टिक प्रशिक्षण विधि, दूसरा स्लो स्ट्रेट एंड होल्ड प्रशिक्षण विधि, तीसरा है पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेट प्रशिक्षण विधि। इसमें अब आपके कुछ एमसीक्यू बैठते हैं, जैसे कि वह योग्यता जो किसी क्रिया को अधिक विस्तार से करने में मदद करती है क्या कहलाती है? लचक। लचक को बढ़ाने वाली विधियों में क्या शामिल नहीं है? तो धीमी और निरंतर विधि शामिल नहीं है। तीसरा, लचक को बढ़ाने की आधुनिक प्रशिक्षण विधि क्या है? तो पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच प्रशिक्षण विधि। तीन अंक वाले प्रश्न में आपसे पूछा गया है लचक से आप क्या समझते हैं और लचक के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या कीजिए। अब यहाँ पर उसने जो दूसरे तरीके से क्वेश्चन पूछा है वो जो लचक के दोनों प्रकार हैं उसमें अंतर कीजिए, और कौन से हैं वो दो प्रकार, अक्रिय लचक और सक्रिय लचक में अंतर स्पष्ट कीजिए।
देख लेते हैं इसका आंसर। तो लचक क्या है? शरीर के जोड़ों की गतियों के विस्तार को लोच या लचक कहते हैं। सक्रिय लचक क्या है? बिना किसी बाहरी सहायता के शरीर के जोड़ों का अधिक दूर तक गति करने को सक्रिय लचक कहा जाता है, जैसे खिंचाव वाला व्यायाम बिना किसी व्यक्ति की सहायता से करना। दूसरा स्थिर लचक क्या है? जब कोई खिलाड़ी लेटने, बैठने या खड़े होने की क्रियाएं करता है तो ये सारी की सारी अवस्था स्थिर अवस्था कहलाती हैं और यही स्थिर लचक भी कहते हैं इसी को। यहाँ पे अब आप देख लीजिए एग्जाम्पल। खा है गतिशील लचक। इस प्रकार की लचक की आवश्यकता चलते या दौड़ते समय कम होती है। गतिशील लचक को खिंचाव वाले व्यायामों के द्वारा भी किया जा सकता है। सेकंड है यहाँ पर आपका अक्रिय लचक क्या है? तो अक्रिय लचक शरीर की वह योग्यता है जिसके द्वारा बाहरी सहायता से अधिक दूरी तक गतियां की जा सकती हैं, जैसे किसी सहयोगी द्वारा खिंचाव वाला व्यायाम करना। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आपसे पूछा गया है लोच लचक को विकसित करने की विधियां बताइए, और इसी को अथवा करके पूछा गया है बैलिस्टिक विधि व पोस्ट आइसोमेट्रिक विधि में अंतर स्पष्ट कीजिए। दोस्तों इसका आंसर देख लेते हैं। तो खेल कूद में लचक या फिर लोच को बनाए रखने के लिए खिंचाव वाले व्यायाम करने चाहिए। निम्न विधियों के द्वारा लोच को विकसित किया जा सकता है। पहला, खिंचाव और रोकने की विधि। हम अपने जोड़ों को अधिकतम सीमा तक खींचते हैं तथा पहले की स्थिति में आने से पूर्व कुछ सेकंड वहीं पर रुकते हैं। जोड़ों के खिंचाव को रोकने की स्थिति तीन से आठ सेकंड की होती है। इस विधि का प्रयोग निष्क्रिय लचक में सुधार के लिए किया जाता है। दूसरा है दोस्तों बैलिस्टिक विधि। तो इस विधि में खिंचाव वाले व्यायाम स्विंग किए जाते हैं, इसलिए इन्हें बैलिस्टिक विधि कहा जाता है। इन व्यायामों को करने से पहले शरीर को गरमाना आवश्यक होता है। इन व्यायामों में स्नान स्नायुओं में अत्यधिक खिंचाव होने के कारण चोट लगने की संभावना बनी रहती है। इन व्यायामों को लय के साथ किया जाता है। तीसरा है पोस्ट आइसोमेट्रिक विधि। यह विधि प्रोप्रियोसेप्टिव नाड़ियां पेशीय सरलीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। अर्थात यदि किसी स्नायु का अधिकतम संकुचन कुछ सेकंड के लिए किया जाता है तब वह उसी स्थिति में छह से सात सेकंड तक उस खिंचाव का प्रतिरोध सहता है। उसे पोस्ट आइसोमेट्रिक विधि कहते हैं। किसी स्नायु समूह को आठ से दस सेकंड की अवधि तक खिंचाव देना चाहिए और इस प्रक्रिया को चार से आठ बार तक दोहराना चाहिए।
दोस्तों, इस पर कुछ अभ्यास प्रश्न हैं, जैसे पहला प्रश्न है, लचक को परिभाषित कीजिए तथा इसके प्रकारों को बताइए। दूसरा है, लचक के प्रकार उदाहरण के साथ बताइए। तीसरा है, लचक को बढ़ाने वाली विधियों को सूचीबद्ध कीजिए और समझाइए। चौथा है, पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच प्रशिक्षण विधि पर चर्चा कीजिए। पांचवा है, बॉलिस्टिक प्रशिक्षण विधि पर चर्चा कीजिए। छठा है, स्लो स्ट्रेच एंड होल्ड प्रशिक्षण विधि पर चर्चा कीजिए। अभ्यास प्रश्न पाँच नंबर में आपसे पूछा जा सकता है, लचक क्या है, उसके प्रकार को समझाइए तथा लचक को बढ़ाने में किसी एक प्रशिक्षण विधि का वर्णन कीजिए। आपका प्रश्न नंबर दो आपसे पूछा जा सकता है, लचक को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधियों का यहाँ पर वर्णन कीजिए। दोस्तों, अब आपका 10.5 टॉपिक है समन्वय या तालमेल संबंधी योग्यताएं। तो ये चीज़ क्या है? तो व्यक्ति की ऐसी योग्यता जो उसे विभिन्न गति क्रियाएं सुचारू तथा प्रभावी ढंग से करने के योग्य बनाती हैं, समन्वय या तालमेल संबंधी योग्यताएं कहलाती हैं। अब इसके प्रकार कितने हैं? तो सबसे पहला तो प्रकार है इसका अनुस्थापन योग्यता, दूसरा संयोजन योग्यता, तीसरा प्रतिक्रिया योग्यता, चौथा संतुलन योग्यता, पांचवा लयात्मक योग्यता, छठा अनुकूलन योग्यता और सातवां विभेदन योग्यता। इस पर कुछ क्वेश्चंस हैं, देख लेते हैं। तो वह योग्यता जो तुरंत किसी भी क्षण पर पूर्व निर्धारित क्रिया के स्थान पर नई क्रिया को करने में मदद करती है, क्या कहलाती है? ऑप्शन डी, ढलने की योग्यता। सेकंड है, वह योग्यता जो विभिन्न शारीरिक अंगों तथा उनसे संबंधित क्रियाओं के बीच अच्छा सामंजस्य स्थापित करने में मदद करती है, कहलाती है। ऑप्शन तीन, अवलोकन योग्यता। सबसे पहला लघु उत्तरीय प्रश्न इस टॉपिक पर है कि प्रतिक्रिया योग्यता पर चर्चा कीजिए। तो प्रतिक्रिया योग्यता वह योग्यता है जो किसी संदेश के विरुद्ध कार्य करने में मदद करती है और ये दो प्रकार की होती है। पहली साधारण प्रतिक्रिया योग्यता, यह योग्यता उन संकेतों के विरुद्ध प्रतिक्रिया करने में मदद करती है जिनका व्यक्ति को पता होता है। और दूसरा है जटिल प्रतिक्रिया योग्यता, तो यह योग्यता उन संकेतों के विरुद्ध प्रतिक्रिया करने में मदद करती है जिनकी जानकारी व्यक्ति को नहीं होती। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आपसे पूछा गया है, खेलों में तालमेल संबंधी योग्यताओं से आप क्या समझते हैं, किन्हीं दो योग्यताओं का वर्णन कीजिए।
तो इसका आंसर है फ्रेंड्स, तालमेल संबंधी योग्यताएं उन योग्यताओं को कहते हैं जिसमें कि व्यक्ति अपनी गतिविधियों को व्यापक व संतुलित रूप से नियंत्रित कर सकता है। खिलाड़ी इन योग्यताओं के द्वारा गतिविधियों के समूह को प्रभावशाली व अच्छे ढंग से करने में सक्षम होता है। तालमेल संबंधी योग्यताएं प्राथमिक रूप से केंद्रीय स्नायु संस्थान पर निर्भर करती हैं। तालमेल संबंधी योग्यता निम्न प्रकार की हैं। पहली अवलोकन योग्यता, दूसरी स्थिति निर्धारण योग्यता, तीसरी युग्मक योग्यता, चौथी प्रतिक्रिया योग्यता, पांचवी संतुलन योग्यता, छठी लय योग्यता और सातवीं ढलने की अनुकूल योग्यता। अब इन सबको देख लेते हैं, ये सब क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं जब हम स्थिति निर्धारण योग्यता की, तो यह योग्यता मनुष्य में समय तथा स्थान की स्थिति के अनुसार स्वयं को अनुकूल बनाने की योग्यता है। इस योग्यता का महत्व प्रत्येक खेल में अलग है। उदाहरण के लिए खेल का मैदान। दूसरा है दोस्तों तालमेल योग्यता। तो तालमेल की योग्यता खिलाड़ी के शारीरिक अंगों की क्रियाएं करने की योग्यता है, जैसे कि हाथों और आंखों का तालमेल, पांव का आंखों के साथ तालमेल। उदाहरण के लिए वॉलीबॉल में स्मैशर उठी बॉल व ब्लॉक्स के हिसाब से हाथ, धड़, पैरों की क्रियाओं को तालमेल बिठाकर बॉल को स्मैश करता है। थर्ड है दोस्तों आपके तीन अंक वाले प्रश्न जो आपसे अभ्यास में पूछे जा सकते हैं, वो है प्रश्न नंबर फर्स्ट, किन्हीं तीन तालमेल संबंधी योग्यताओं को समझाइए। क्वेश्चन नंबर दो, तालमेल संबंधी योग्यताएं क्या हैं? संगीत के साथ व्यायाम करने में कौन सी योग्यता मदद करती है? क्वेश्चन नंबर तालमेल संबंधी योग्यताओं को सूचीबद्ध कीजिए तथा किसी एक को समझाइए। अभ्यास प्रश्न पांच अंक के प्रश्नों में दोस्तों आपसे पूछा गया है, पहला प्रश्न, तालमेल संबंधी योग्यताएं क्या हैं? ये योग्यताएं खेलकूद में किस प्रकार मदद करती हैं? चर्चा कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, तालमेल संबंधी योग्यताओं को उदाहरण देकर समझाइए। आ जाते हैं अपना टेन पॉइंट सिक्स पे, जो है परिधि प्रशिक्षण या फिर सर्किट ट्रेनिंग, इसका परिचय दो और इसके महत्व को बताओ। तो परिधि प्रशिक्षण एक विशिष्ट विधि है जिसका इस्तेमाल शारीरिक पुष्टि को स्तर को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इस विधि में सभी स्टेशन पर चयनित व्यायामों को बिना रुके एक सर्किट के रूप में पूरा किया जाता है। दोस्तों ये सर्किट यहाँ पर थोड़ा गलत लिखा हुआ है, इस तरह से आप देख लें, सर्किट ऐसे लिखा जाएगा।
अब बारी कर लेते हैं प्रशिक्षण परिधि परिधि प्रशिक्षण के नियम पर। तो पहला है, कुल स्टेशनों की संख्या छः से दस यहाँ पर हो सकती है। किन्हीं लगातार दो स्टेशनों पर कोई एक व्यायाम की पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए। पॉइंट नंबर तीन, किन्हीं लगातार दो स्टेशनों पर किसी भी एक अंग से संबंधित व्यायाम नहीं करना चाहिए। चौथा, किन्हीं दो स्टेशन के बीच उचित दूरी होती, होनी चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव, किसी भी स्टेशन पर किए जाने वाले व्यायाम का समय खिलाड़ी की पुष्टि के अनुरूप होना चाहिए। पॉइंट नंबर सिक्स, बिना उपकरणों के किए जाने वाले व्यायामों का चयन अधिक करना चाहिए। पॉइंट सेवन, किन्हीं दो स्टेशन के बीच रुकने का समय नहीं दिया जाना चाहिए। पॉइंट नंबर एट, किन्हीं दो सर्किट के बीच बारह मिनट तक का अंतराल दिया जा सकता है। पॉइंट नंबर नाइन, किसी भी एक प्रशिक्षण अंतराल में अधिकतम तीन सर्किट करवाए जा सकते हैं। टेन, सर्किट प्रशिक्षण में भाग लेने से पूर्व वार्म आय कर लेना चाहिए। ग्यारह, सभी स्टेशनों पर क्रिया तेजी के साथ करनी चाहिए। एमसीक्यू क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है परिधि प्रशिक्षण में कुल स्टेशनों की संख्या कितनी हो सकती है, तो छः से दस। किन्हीं दो स्टेशनों के मध्य पुनः शक्ति प्राप्ति की अवधि हो सकती है अधूरी। दोस्तों यहाँ पर आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है कि परिधि प्रशिक्षण क्या है। आठ स्टेशन के लिए सर्किट ट्रेनिंग का चित्र बनाइए तथा इसके दो लाभ लिखिए। तो परिधि प्रशिक्षण एक विशिष्ट प्रशिक्षण विधि है जिसका इस्तेमाल शारीरिक पुष्टि को बढ़ाने में किया जाता है। इस विधि में सभी स्टेशनों पर चयनित व्यायाम को बिना रुके पूरा किया जाता है। यहाँ पर आपके पूरे आठ सर्किट बनाए गए हैं, जिसमें पहला है सीट अप, दूसरा डिप्स, तीसरा उल्टे शॉट अप, चौथा एक स्थान पर खड़े खड़े दौड़ना, पांचवा लंबी लंबे दंड, छठा बैठक, सातवां कॉटफील और आठवां रस्सा कूदना। ये इसका चित्र था दोस्तों। अब इसके लाभ आपसे पूछे गए हैं तो शारीरिक पुष्टि के स्तर को बनाने में मदद करता है और हृदय वाहिका संबंधी पुष्टि को बढ़ाने में मदद मिलती है। अभ्यास प्रश्न में दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है कि छह स्टेशन का चित्र बनाइए। दूसरा, परिधि ट्रेनिंग के छह लाभ लिखिए। तीसरा, परिधि प्रशिक्षण से आप क्या समझते हैं, दो नियमों में बताइए। पांच अंक के प्रश्न में दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है कि परिधि प्रशिक्षण क्या है, इसके नियम तथा महत्वों को विस्तार से बताइए। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है परिधि प्रशिक्षण की विशेषताओं तथा लाभों का उल्लेख कीजिए। दोस्तों इसके अतिरिक्त आपसे जो कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसमें आपका ये एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है।
और ये कुछ आपके अभ्यास प्रश्न अलग से हैं, जैसे शक्ति क्या है, सहनशीलता को बढ़ाने के लिए प्रशिक्षण विधि बताओ, लय क्या है, शक्ति बैठाने के आइसोमेट्रिक प्रशिक्षण विधि समझाओ, तालमेल संबंधी योग्यता क्या है, परिधि प्रशिक्षण विधि के चार लाभ बताओ, लोकोमीटर गति क्या है, लचक बढ़ाने में पोस्ट आइसोमेट्रिक प्रशिक्षण विधि समझाओ, परिधि प्रशिक्षण क्या है, फॉर्टलेक प्रशिक्षण विधि समझाओ, परिधि प्रशिक्षण क्या है, आइसोमेट्रिक तथा आइसोकाइनेटिक विधि को समझाइए, छह स्टेशन के लिए परिधि परीक्षण का चित्र बनाइए। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रहा है आपका परिधि प्रशिक्षण और मे भी आपके एग्ज़ाम में ये पूछा जा सकता है। बहुत ज़्यादा संभावना आपके परिधि प्रशिक्षण से मुझे लगती है कि ये इसका डायग्राम आपसे एग्ज़ाम में बनाने के लिए आ सकता है। तो किन्हीं दो तालमेल संबंधी योग्यताओं का उदाहरण देकर आपको इसको बताना है। परिधि प्रशिक्षण को आप जरूर याद करेंगे और इसके डायग्राम को बनाना सीखेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे पूछा जा सकता है, जैसे कि निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए। किस किस पर? सहनशीलता को बढ़ाने की दो विधियों पर और लचक को बढ़ाने की दो विधियों पर। तो दोस्तों ये था आपका chapter number ten class twelfth physical education वाले बच्चों के लिए। तो दोस्तों आज हमारे इस YouTube चैनल पर Physical Education का सेकेंड टर्म का सिलेबस यहीं पर ख़त्म होता है। आशा कर दोस्तों आप सभी ने मेरी इससे पहले की वीडियो देखी होंगी। अगर आपने Physical Education सेकेंड टर्म से बेस्ड मेरी पहली वीडियोस नहीं देखी है तो उनका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से आप अपने सेकेंड टर्म में आने वाले और चैप्टर्स की वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें जिससे कि आगे जो मॉडल टेस्ट पेपर आपके मैं physical education term second behalf पर डालूंगी वो आप देख सकें।